दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और साथ ही में बेल आइकन को प्रेस कर देना।
तो हर व्यक्ति अपने दिमाग को तेज व तंदुरुस्त बनाना चाहता है, परंतु कुछ लोग दैनिक जीवन में कुछ ऐसी गलतियां, आदतें अपना लेते हैं जिनके कारण दिन प्रतिदिन उनका दिमाग कमजोर होता चला जाता है। उनकी याददाश्त में कमी आ जाती है, वह छोटी छोटी बातों को बहुत जल्दी भूलना शुरू कर देते हैं। Alzheimer's और dementia बीमारियां पास आने लगती हैं। इसके साथ ही उनके स्वभाव में चिड़चिड़ापन भी आ जाता है। आइए जानते हैं वह 10 गलत आदतें जिनकी वजह से दिमाग कमजोर हो जाता है। सबसे पहले है देर रात तक जगना। कुछ लोग देर रात तक मोबाइल या लैपटॉप चलाते रहते हैं। इसके उनके दिमाग पर काफ़ी बोझ पड़ता है और धीरे धीरे कमज़ोर होने लगता है। अगर आप देर रात तक चैटिंग करते हैं तो इसका सीधा प्रभाव आपके दिमाग पर पड़ता है। दूसरा है धूम्रपान करना आपके जीवन को कम कर देता है, साथ ही आपके दिमाग को कमज़ोर बनाता है। मैकगिल यूनिवर्सिटी के एक अध्ययन में यह बात सामने आई है कि स्मोकिंग से कॉर्टेक्स पर असर पड़ता है, जो आपकी याददाश्त शक्ति और लैंग्वेज स्कूल के लिए खतरनाक है। तीसरा पॉइंट, नाश्ता ना लेना। दोस्तों, ऑफिस या स्कूल पहुंचने और जल्दी जल्दी काम निपटाने के चक्कर में नाश्ता नहीं करते की आदतों बहुत हानिकारक है। ब्रेकफास्ट से हमारे दिन की शुरुआत होती है और इसे छोड़ देने से आपके अपने शरीर में कई तरह की समस्याएं उत्पन्न हो सकती हैं, जैसे याददाश्त कमजोर होना, मोटापा, कमजोर यूनी ब्लड शुगर। आप भी इन समस्याओं से बचने के लिए अपने नाश्ता जरूर लेना है जो प्रोटीन से भरपूर हो, ताकि आप ऊर्जा से भरे गए हैं। इसके बाद पर्याप्त नींद ना लेना है। स्वस्थ शरीर के लिए 6 से 8 घंटे की नींद लेना बहुत ज़रूरी है। हाल ही में एक शोध में बताया गया है कि ज़रूरत से ज़्यादा या कम नींद के कारण मस्तिष्क की कोशिकाएं सिकुड़ने लगती हैं, जिनसे आपकी याददाश्त कमज़ोर होती है।
पांचवा पॉइंट, तनाव लेने या कुछ भी गंभीर से सोचना। जो लोग अपने दिमाग से छोटी छोटी बातों को लेकर तनाव लेते हैं या किसी भी विषय के प्रति ज़्यादा गंभीर होकर उनका दिमाग धीरे धीरे कमज़ोर होता चला जाता है। इसलिए अपने दिमाग को ज़्यादा स्ट्रेट नहीं और चिंता मुक्त रहने की कोशिकाएं करती हैं, क्योंकि जो होने हैं वह तो होकर रहेंगे। अतः दिमाग को चिंता में रखने के कुछ भी हाल निकालने वाला नहीं है। छठा पॉइंट, रोजाना व्यायाम ना करना। दोस्तों, रोजाना व्यायाम ना करने से शरीर में आलस बढ़ जाता है और आलसी लोग का दिमाग कम क्रिएटिव और कमज़ोर होता है। इसलिए हमें रोजाना व्यायाम करते अपने शरीर को स्वस्थ रखना है। सातवां पॉइंट, जंक फूड का ज़्यादा सेवन करना। जैसे कि आप सब जानते हैं कि आज इस युवा पीढ़ी जंक फूड खाती है, घर का बना हुआ खाना इन्हें पसंद नहीं आता। एक्चुअली जंक में एंजाइम नामक एडिविन पाया जाता है। ऐसे में यह दिमाग के न्यूरॉन रिसेंट को नुकसान पहुंचाता है। ज़्यादा मात्रा में जंक फूड खाने के सिर दर्द, उल्टी और कंज्यूमर जैसी समस्याएं आम हो जाती हैं। तो इनको तो आपको टाटा करना ही होगा। आठवां पॉइंट, पानी कम पीना। पानी कम पीने वालों की तुलना में सही मात्रा में पानी पीने वालों का दिमाग 14% अच्छे से काम करता है। ऐसा कहा जाता है अगर आप किसी ज़रूरी काम से ज़्यादा रहते हैं या किसी परीक्षा में बैठे हैं तो पहले पानी पी लीजिए, क्योंकि इससे आप चीज़ें भुलाने नहीं हैं। पानी से दिमाग ज़्यादा देर तक काम कर पाता है। अब आता है नवा पॉइंट, ईयरफोन से लगातार गाने सुनना। दोस्तों, आपने कई सारे लोगों को ईयरफोन से तेज आवाज़ में गाने सुनते हुए देखा ही होगा, लेकिन यह गलत है। कान में ईयरफोन लगाकर लगातार गाने ही नहीं सुनने चाहिए। अगर सुनने भी हैं तो धीमी आवाज़ में सुनिए। तेज आवाज़ से काम तो खराब होगा ही, साथ में ब्रेड इंसूज की भी नुकसान पहुंचेगी। लगातार ऐसे करने से एंजाइम की समस्या उत्पन्न हो जाती हैं। 10वां पॉइंट, कई लोग अकेले रहने की आदत। दोस्तों, कई लोग की आदत होती है कि उन्हें लोग का साथ पसंद नहीं आता है। ऐसे में वे ज़्यादा से ज़्यादा समय अकेले ही बिताना पसंद करते हैं। ऐसा होने से दिमाग पर बुरा असर पड़ता है, जिससे डिप्रेशन में जाने के चांसेस बढ़ जाते हैं। दोस्तों, यह कुछ बुरी आदतें हैं जो मैंने आपको बताया है। बस इनको छोड़ने हैं और एक बेहतरीन और स्वस्थ जीवन जीना है। लेकिन यह सब इस बात पर निर्भर करता है कि आवाज़ दिमाग कैसे काम करता है। अगर कोई भी लक्ष्य को हासिल करना हो तो मस्तिष्क का सही रहना बहुत ज़रूरी है। इसके लिए आपको खासकर अपने खान पान पर बहुत ध्यान देना है, क्योंकि स्वस्थ शरीर में ही मस्तिष्क का निवास होता है। दोस्तों, धन्यवाद।